हाई गाईज वेल्कम बेक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज की वीडियो में आपके साथ फाइफ क्यूट किट से एरस्टाइल शेयर करूंगी तो मैंने ये पांचों हेरस्टाइल अपने बेटी के किये हैं आप भी अपनी ब बेटी के बालों पर आउइलिंग भी की है तो आफ्टर आउइलिंग भी आप सभी हेरस्टाइल अपने बच्चों के बालों पर कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्चार्ट करते हैं तो मेरी बेटी को मैंने हेर वाश करवाया हुआ है सीमर मेरी 5 साल की बेटी है तो हेर व रबर्ट बेंड का यूज किया है इसी मैंने लोकल मार्के स्टोर से 40 रुपीज के पूरा पैकेट भाई किया है जिसमें आपको काफी अच्छे अच्छे कलर मिल जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट से मैंने पाटिशन करके चार मैंने रबर्ट बेंड का यूज किया है और यह जो चारो मैंने पॉनिटेल्स छोटी-छोटी सी की है इन्हें पीछी वाली पॉनिटेल में साथ में ही मैंने ज्वाइन कर दिया है यह वला हीरस्टाइल बहुत ह जदा प्यारा लगता है आप चाहे तो रबर्ट बेंड के इलावा जो बीड्स होती है उसका भी यूज कर सकते हैं वह भी बहुत ही जदा सुंदर लगती है तो पीछी मैंने पॉनिटेल कर दिया आप चाहे तो अपनी बेटी के ब्रेड भी बना सकते हैं या फिर फ्रेंच बड़ा cute hairstyle लगेगा तो guys second hairstyle में मैंने चीर निकाला है कौम की help से zigzag आप देख सकते हैं कि बिलकूल जिग जड़ा design बना पर कौम की help से ही मैंने ये वेला चीर निकाला है फिर मैंने एक साइड से बाल लिए है ज्यादा बाल मैंने लिए है बिलकुल close से मैं आपको दिखा र डबड़ बेंड टाल दीया है आप चाहे तो टिक-टैक का यूज़ कर सकते हैं इस अरा को और भी ज्यादा सुन्दर बनाने के लिए या फिर बेंड अपने बेटी देखने को मिलती है तो आप किसी भी तरह की हेर असेसरी का यूज कर सकते हैं मैंने सिंपल जिग जैग चीर निकाल कर दोनों साइड पर यह रड रवर्ड बंड डालें क्योंकि मेरी बेटी ने रेड ब्रस डाली है और बाकी बालों को मैंने ऑपन ही छोड़ दिया आप चाहे जिग जैग बना सकते हैं बालों पर अब मुझे डबल ब्रेड बनानी है बालों पर मैंने ऑइलिंग की हुई है आप चाहे तो अपने बेटी के बालों को ड्राय भी रख सकते हैं या फिस सेरम का भी थोड़ा बहुत यूज कर सकते हैं मैंने यहाँ पर वीडियो को पर चाहे बालों पर यहाँ बना दी है इसके बाद मैंने यह वह टिक टैक का यूज किया है बड़े प्यारे इस पर यह डिजाइन बना हुआ है काफी कलर इसमें मिल जाते हैं आप अपनी बेटी की ड्रेस के साथ का मैचिंग कोई भी हेरसेस्ट्री का यूज कर सकते हैं तो फोर्थ में मैंने हाई पॉनी टेल किया हाई पॉनी टेल करने के बाद मैंने रबर्ट बेंड का यूज किया है यह सारे ही हेरस्ट्राइल काफ सिंगल ब्रेड बनाई है क्योंकि मुझे फाइफ यह स्टाइल करने है तो मैंने जल्दी-जल्दी से ब्रेड बना दिया वैसे मैं अपनी बेटी के खजूरी ब्रेड भी बना देती हूं वह भी बड़ी ज्यादा प्यारी लगती है मैंने काफी ज्यादा रबर्ट बैंड टि यह रबर्ट बेंड की तो यह पॉनी टेल वाला हैस्टाइल भी कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है फिफ्थ हेस्टाइल में आप देख सकते हैं फ्रंट से मैंने बाल लिए और यहां पर मैंने छोटा से यह रबर्ट बैंड डाल दिया है काफी कलर इसमें मुझे मिले कि आप तीन यहां पर छोटी-छोटी पॉनी डाला चाओ यह पर मैंने यह पूर्ड बैंड से जौन कर दिया सभी पॉनी टीन पॉनी टेल को और यहां पर फिर से मैंने छोटी से एक तीन लगा दिया है आपको वीडियो अच्छी लगए हो कि सारे ही अस्टाइल आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगए होंगे वीडियो अच्छी लगए हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब थैंक्स फॉर्वाइब